आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे जीव विज्ञान विषय के बारे में। इससे संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उसको इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। यह वीडियो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। खास तौर से आप जल्दी से रिवीजन जो करना चाह रहे हैं जिससे कि यह पूरा सब्जेक्ट आपके दिमाग में फिट हो जाए, उसके लिए यह वीडियो लाया गया है। तो मेगा वीडियो की सीरीज में यह हमारा पांचवा वीडियो है। इससे पहले हम इंडियन पॉलिटी, इंडियन जियोग्राफी और वर्ल्ड जियोग्राफी और पर्यावरण पारिस्थितिकी से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो की सीरीज ला चुके हैं। तो यह हमारा पांचवा वीडियो है जिसमें हम लोग बात करेंगे जीव विज्ञान मतलब कि biology के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जीव विज्ञान की शाखाएं एवं उनकी जो उप शाखाएं हैं उनके बारे में। तो कभी-कभी क्या होता है कि जो biology की ब्रांचेज हैं उनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं कि वो ब्रांच जो है वो किस चीज को डील करती है। जैसे कि डर्मेटोलॉजी, त्वचा एवं इसके रोगों का अध्ययन जो है इस विज्ञान की शाखा के अंतर्गत किया जाता है। सर्पेटोलॉजी, सर्पों का अध्ययन, जिसमें सांपों का अध्ययन किया जाता है, रेप्टाइल्स का अध्ययन किया जाता है, वो सर्पेटोलॉजी होती है। ऑर्निथोलॉजी, पक्षियों का अध्ययन होता है। एंटमोलॉजी, कीटों का अध्ययन। मिर्मेकोलॉजी, चींटियों का अध्ययन। इक्थियोलॉजी, मत्स्य की संरचना और कार्यकी, मतलब कि मछलियों के स्ट्रक्चर और उनकी जो फिजियोलॉजी है उसकी स्टडी इक्थियोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। वायरोलॉजी, विषाणुओं का अध्ययन, वायरस जो होते हैं उनका अध्ययन जो है वायरोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है, जैसे कोरोना वायरस हो गया, ठीक, एड्स एचआईवी वायरस हो गया। पैथोलॉजी, रोगों की प्रकृति, लक्षणों एवं कारकों का अध्ययन पैथोलॉजी के अंतर्गत किए जाते हैं। मायोलॉजी, मनुष्यों की मांसपेशियों का अध्ययन मायोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। पेलियोबॉटनी, पादप जीवाश्मों का अध्ययन, ठीक, जो प्लांट फॉसिल्स होते हैं उनकी स्टडी पेलियोबॉटनी के अंतर्गत की जाती है। अब हम अगली जो ब्रांच है उसके बारे में बात करते हैं, जूलॉजी। जूलॉजी जिसको जंतु विज्ञान हिंदी में बोला जाता है, तो विभिन्न प्रकार के जंतुओं का जो विस्तृत अध्ययन होता है वह जूलॉजी के अंतर्गत होता है। इथोलॉजी, मानव सहित सभी जंतुओं के व्यवहार का अध्ययन इथोलॉजी कहलाता है। बायोनॉमिक्स, जीवधारियों का उनके वातावरण के साथ कैसा संबंध है यह बायोनॉमिक्स के अंतर्गत हम अध्ययन करते हैं। तो बायोनॉमिक्स थोड़ा सा टेढ़ा है, इसको इंपॉर्टेंट में रखिए। तो बायोनॉमिक्स क्या है? जीवधारियों को उनके वातावरण के साथ संबंध का अध्ययन बायोनॉमिक्स कहलाता है। ऑस्टियोलॉजी, अस्थियों मतलब कि हड्डियों की स्टडी जो है वो ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत की जाती है। लिथोट्रिप्सी बहुत इंपॉर्टेंट है। लिथोट्रिप्सी कई बार जो है एग्जाम में पूछा भी गया है। लिथोट्रिप्सी तो एक चिकित्सीय प्रक्रिया जिसमें किरणों की सहायता से गुर्दे, पित्ताशय व मूत्राशय की थैलियों में स्थित पथरी को तोड़कर इलाज किया जाता है। तो आप जो है लेजर ट्रीटमेंट जो लेते हैं पथरी को तोड़ने के लिए, वो लिथोट्रिप्सी के अंतर्गत आता है, ठीक है।
पैडोलॉजी, मृदा के निर्माण, मृदा के प्रकार का अध्ययन पैडोलॉजी के अंतर्गत होता है। फिजियोलॉजी, शरीर के विभिन्न भागों के कार्य तथा कार्य की विधियों का अध्ययन फिजियोलॉजी के अंतर्गत। सेरोलॉजी, रुधिर सीरम का वैज्ञानिक अध्ययन, तो स्टडी ऑफ जो ब्लड सीरम है वह सीरोलॉजी के अंतर्गत होता है। न्यूरोलॉजी, तंत्रिका तंत्र से संबंधित अध्ययन को न्यूरोलॉजी बोलते हैं। ट्रोफोलॉजी, पोषण विज्ञान जो न्यूट्रिशन साइंस है उसको ट्रोफोलॉजी बोलते हैं। एंथ्रोपोलॉजी, मानव जाति के सांस्कृतिक विकास का अध्ययन, ठीक, एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है। इसको जो है मानव विज्ञान भी बोलते हैं हिंदी में। एग्रोस्टोलॉजी, घासों का अध्ययन एवं उनका पालन, ठीक है, तो जो घासों की स्टडी होती है, ग्रॉस की स्टडी होती है, वो एग्रोस्टोलॉजी के अंतर्गत की जाती है। ऑरोलॉजी, पर्वतों का अध्ययन जो है ऑरोलॉजी कहलाता है, ठीक है। और ऑरोग्राफी क्या कहलाता है, ठीक, या ऑरोजेनेसिस क्या कहलाता है, तो पर्वतों का निर्माण जो होता है वो ऑरोजेनेसिस कहलाता है, ठीक। और ऑरोलॉजी क्या है, वह पर्वतों का अध्ययन, और ऑरोग्राफी में पर्वतों का स्ट्रक्चर वगैरह जानना जो है ऑरोग्राफी होगी, ठीक। जीव विज्ञान से संबंधित जो अन्य महत्वपूर्ण शब्दावलियां हैं अब हम उनको जानेंगे, ठीक है। तो बहुत सारे कीवर्ड्स जो है biology में आपको सुनने को मिलते हैं, उनको हम जानेंगे। जैसे कि फ्लोरिकल्चर। फ्लोरिकल्चर क्या होता है, तो सजावट के लिए काम आने वाले जो फूल हैं उनकी स्टडी करना फ्लोरिकल्चर कहलाता है। जैसे गुलाब हो गया, गेंदा हो गया, ठीक, चमेली। सेरीकल्चर क्या है, कच्चे रेशम के उत्पादन हेतु रेशम कीट पालन जो है वो सेरीकल्चर के अंतर्गत आता है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसी तरीके से एपीकल्चर, तो मधुमक्खी पालन जो होता है, हनी बी कल्चर जो होता है वो एपीकल्चर कहलाता है। सेरीकल्चर क्या है, रेशम, रेशम के कीड़ों का अध्ययन जो है वो सेरीकल्चर था, ठीक है। विटीकल्चर क्या है, अंगूर की खेती विटीकल्चर के अंतर्गत आता है। टिश्यू कल्चर, कृत्रिम माध्यम में ऊतकों का संवर्धन, ठीक है, जो टिश्यू कल्चर करना होता है, ठीक, कृत्रिम माध्यम में वह होता है टिश्यू कल्चर, ठीक। तो ऊतकों का संवर्धन जो है कृत्रिम माध्यम में करना टिश्यू कल्चर कहलाता है। हॉर्टिकल्चर क्या है, फल, सब्जियां तथा उद्यान पादपों का संवर्धन हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत किया जाता है। सिल्वीकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक, यह है सिल्वीकल्चर। और रेशम के कीड़ों का अध्ययन या रेशम आ, की जो है वो आ, जो आ, कीड़ों का जो पालन होता है, ठीक, वह सेरीकल्चर है। यहाँ पे सिल्वीकल्चर की बात की जा रही है, ठीक। तो वनीय वृक्षों तथा उनके उत्पादों का संवर्धन जो है वो सिल्वीकल्चर के अंतर्गत किया जाता है। अब हम स्पेशल फोकस करेंगे विषाणु मतलब कि वायरस के बारे में, ठीक। तो वायरस से संबंधित जो अति महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं उनको देखते हैं। देखिए, विषाणु अति सूक्ष्म अकोशिकीय मतलब कि नॉन सेलुलर और विशेष न्यूक्लियोप्रोटीन के कण हैं, ठीक है, जो जीवित परपोषी के अंदर रहकर जनन करते हैं।
ध्यान दीजिएगा, जो विषाणु है न तो जीव न तो निर्जीव, उनके बीच के कड़ी के रूप में जाने जाते हैं। तो कुछ कैरेक्टर इनमें जीवों के होते हैं, ठीक, और कुछ कैरेक्टर जो है निर्जीव के होते हैं। तो यह जीव और सजीव और निर्जीव के बीच क्या कनेक्टिव लिंक है, क्या वायरस, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो विषाणु क्या है? अति सूक्ष्म अकोशिकीय और विशेष न्यूक्लियोप्रोटीन के कण हैं जो जीवित परपोषी, जो भी जीवित लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर रहकर ये क्या करते हैं, रेप्लिकेट करते हैं या जनन करते हैं। विषाणु की खोज रूसी वनस्पति वैज्ञानिक इवानोव्स्की ने अठारह सौ बानवे में तंबाकू की पत्ती में मोज़ेक रोग के कारण की खोज करते समय की थी, ठीक है। तो तंबाकू का जो मोज़ेक डिजीज था उसका पता लगाया था अठारह सौ बानवे में और इसका कारण बताया था वायरस। इस वैज्ञानिक का क्या नाम है? तो रूस के वैज्ञानिक थे इवानोव्स्की, ये नाम याद रखिएगा, ठीक। तो विषाणु की खोज का जो श्रेय जाता है वह रूसी वनस्पति वैज्ञानिक इवानोव्स्की को जाता है। विषाणु को सिर्फ इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी द्वारा ही देख सकते हैं, ठीक। जो नॉर्मल कंपाउंड इलेक्ट्रो माइक्रोस्कोप होती है उसके थ्रू आप नहीं देख सकते हैं। विषाणुओं के अध्ययन के लिए आपको इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की जरूरत पड़ती है। अब हम बात करेंगे कि विषाणुओं से पौधों में होने वाले रोग। तो विषाणुओं से पौधों में होने वाले रोग हैं तंबाकू की पत्तियों में जो मोज़ेक रोग है वो बंकी टॉप ऑफ बनाना या बंची टॉप ऑफ बनाना, ठीक। तो केला की पत्तियों का ये रोग है। आलू में मोज़ेक रोग ये भी वायरस के द्वारा होता है, विषाणुओं के द्वारा। अब हम बात करेंगे कि विषाणुओं द्वारा मनुष्यों में होने वाले रोग। तो चेचक, येलो फीवर जिसको पीत ज्वर बोलते हैं, यह अर्बो वायरस के द्वारा होता है। पोलियो निस्पंदी वायरस के द्वारा होता है, ठीक है। खसरा मॉर्बेली वायरस, गलसुआ मम्प्स वायरस, रेबीज हाइड्रोफोबिया, मस्तिष्क शोथ हर्पीज हर्पीज वायरस के द्वारा, इन्फ्लुएंजा आर्थोमिक्सो वायरस द्वारा, ट्रैकोमा, डेंगू ज्वर और एड्स, ये कुछ बीमारियाँ हैं जो मानव में होती हैं वायरस के कारण। अब हम बात करेंगे कवक के बारे में, ठीक है। तो कवक हरित लवक रहित, मतलब कि कवक में क्लोरोफिल नहीं होता है, संवहन उत्तक रहित, इसमें वेस्कुलर टिश्यू भी नहीं होते हैं जैसे कि जाइलम और फ्लोएम। थैलोफाइट है, मतलब कि थैलस नुमा स्ट्रक्चर लिए हुए जो है वो क्या है, वो है कवक। इस तरीके की आकृति की बात की जा रही है, ठीक है। तो कवक जो है हरित लवक रहित है, संवहन उत्तक रहित है, क्या, थैलोफाइटा। पर्णहरित विहीन होने के कारण कवक अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते हैं और इनमें संचित भोजन जो है ग्लाइकोजन, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनमें जो संचित भोजन होता है ग्लाइकोजन के रूप में रहता है और इनकी कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है। अब चलते हैं अगले फैक्ट्स के बारे में। अब हम बात करेंगे इसमें कवक से होने वाले रोग। तो पहले हम बात करेंगे कि जंतुओं में कौन-कौन से रोग कवक के द्वारा होते हैं और फिर बात करेंगे कि पौधों में कवक के द्वारा होने वाले रोग क्या हैं। तो जंतुओं में एस्परजिलोसिस, ये जो है वो फेफड़े का रोग है, दाद, मेनिंजाइटिस, हिप्टोजमोसिस, ओनिकोमाइकोसिस, दमा, गंजापन और खाज, ये जंतुओं में कवक के द्वारा होने वाले रोग हैं। पौधों में जो कवक के द्वारा होने वाले रोग हैं उसको देखते हैं। तो सरसों का सफेद कीट रोग, मूंगफली का टिक्का डिजीज, आलू का उत्तर भाव अंगमारी रोग, गन्ने का लाल सड़न रोग, आलू के अंगमारी रोग, सेब के फल का सड़ना, गेहूं का लाल रस्ट, बाजरे का अर्गॉट, गेहूं का ढीला स्मट, अंगूर का पाउडर मिल्ड्यू और राई का एर्गॉट रोग, ये सारे जो हैं कवक के द्वारा पौधों में होते हैं। अब हम बात करेंगे स्पेशल बैक्टीरिया के बारे में, ठीक है। बैक्टीरिया से संबंधित प्रश्न एग्जाम में बहुत आते हैं, ठीक। तो जीवाणु हरित लवक रहित, इसमें भी क्लोरोफिल या प्लास्टिड्स वगैरह नहीं पाए जाते हैं, या एक कोशिकी या बहुकोशिकी हो सकता है। प्रोकैरियोटिक सूक्ष्म जीव होते हैं। जैसा कि कोशिका का विभाजन हम दो तरीके से करते हैं, एक होता है प्रोकैरियोट और दूसरा होता है यूकैरियोट। तो प्रोकैरियोटिक और दूसरा क्या है, यूकैरियोटिक, ठीक है। तो जो बैक्टीरिया आता है वो प्रोकैरियोटिक में आता है, मतलब कि इसमें जो न्यूक्लियस होता है वो वेल डेवलप नहीं होता है, मतलब कि न्यूक्लियर जो जेनेटिक मटेरियल होता है डीएनए, वह, वह जो है साइटोप्लाज्म में बिखरा होता है। इसमें न्यूक्लियर जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है वो एब्सेंट होती है, ठीक। तो वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस ना होने की वजह से जीवाणु जो है वो प्रोकैरियोट में रखे जाते हैं। इनकी कोशिका भित्ति का रासायनिक संगठन पौधों की जो कोशिका भित्ति होती है उसके रासायनिक संगठन से बिल्कुल भिन्न होता है, ठीक। तो इसमें जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन या जो सेल वॉल होती है, ठीक, वो काफ़ी, मतलब कि सिंपल टाइप की होती है, जबकि जो बड़े पौधे होते हैं उनमें कोशिका भित्ति जो है कॉम्प्लेक्स टाइप सेलुलोज की बनी होती है, जबकि इसकी जो कोशिका भित्ति पेप्टो-, पेप्टाइडोग्लाइकेन की बनी होती है, ठीक है। अब लाभदायक जीवाणुओं की बात करते हैं तो राइजोबियम, तो भूमि की उर्वरता की वृद्धि है दलहनी फसलों की गांठों में पाया जाता है और यह जो है नाइट्रोजन फिक्सेशन में सहायता करता है। क्या? राइजोबियम। लैक्टोबैसिलस दूध से दही बनाने में कारगर होता है, तो दूध से दही बनाने के लिए जो जिम्मेदार बैक्टीरिया होता है वह है लैक्टोबैसिलस। एसिटोबैक्टर एसिटाई की बात करते हैं तो सिरका के निर्माण में इसका प्रयोग होता है। किसका? एसिटोबैक्टर एसिटाई का। माइक्रोकॉकस कोंडिलैस, तो चाय की पत्तियों में क्यूरिंग के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो माइक्रोकॉकस कोंडिलैस क्या है? वह बैक्टीरिया है जिसमें चाय की पत्तियों में क्यूरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बात करेंगे जो हानिकारक बैक्टीरिया हैं जीवाणु, उनके बारे में। बहुत सारे बैक्टीरिया जो हानिकारक हैं, हानिकारक का मतलब कि जो रोग उत्पन्न करते हैं। इसमें प्रमुख रूप से देखिए क्लॉस्ट्रीडियम बोटुलिनियम या भोजन को विषाक्त बनाते हैं, मतलब कि जहरीला बना देते हैं, और इन्हीं की वजह से जो है फूड पॉइजनिंग की कंडीशन उत्पन्न होती है। अब हम बात करेंगे जीवाणुओं से पौधों में होने वाले रोग। तो सेब का अग्नि निर्जा रोग, ठीक है, तो सेब का जो अग्नि निर्जा रोग है बैक्टीरिया के द्वारा, चावल का अंगमारी रोग बैक्टीरिया के द्वारा, आलू का सैथिल रोग बैक्टीरिया के द्वारा, नींबू का कैंकर रोग, गेहूं का टुंडू रोग, फलों में जो क्राउन गॉल डिजीज होती है वो बैक्टीरिया के द्वारा ही होती है।
अब हम बात करेंगे जीवाणुओं से पशुओं में होने वाले रोग के बारे में। तो भेड़ में एंथ्रेक्स रोग जो है वो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के द्वारा होता है, ठीक। जानवरों में काला पैर रोग, ठीक, जो जो ब्लैक फुट डिजीज होती है जानवरों में, वह बैक्टीरिया के द्वारा होती है। अब हम एक इस टेबल को देखेंगे, इधर जो है जीवाणु का नाम दिया हुआ है और इधर जो है रोग दिया हुआ है जो कि मानव में होता है। तो क्लास्ट्रीडियम टिटेनी टिटेनस रोग होता है, हिमोफिस पर्टुसिस काली खांसिस होती है, ठीक है। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से टीबी होता है, क्या टीबी होता है जिसको हिंदी में तपेदिक बोलते हैं। विब्रियो कॉलेरी से हैजा होता है, कॉर्नियोबैक्टीरियम डिप्थीरिया से डिप्थीरिया होता है, बैसिलस पेस्टिस से प्लेग होता है, डिप्लोकोकस निमोनी से निमोनिया होता है, सल्मोनेला टाइफी से टाइफाइड होता है और मोको माइकोबैक्टीरियम लेप्री से कोढ़ या कुष्ठ रोग होता है। अब हम बात करेंगे साइनोबैक्टीरिया या नील हरित शैवालों के बारे में, जिनको ब्लू ग्रीन एल्गी भी बोलते हैं। तो नील हरित शैवाल भी एक प्रकार का जीवाणु होता है और इन्हें साइनोबैक्टीरिया के नाम से जाना जाता है। क्या? साइनोबैक्टीरिया, और साइनो का मतलब होता है ब्लू कलर, ठीक है। तो साइनोबैक्टीरिया को पृथ्वी का सफलतम जीवधारियों के समूह में माना जाता है, क्योंकि हर एक अर्थ की जो एनवायरमेंटल जो कंडीशन रही है उसमें साइनोबैक्टीरिया जो है वो लिविंग पाए गए हैं, ठीक है। इस वजह से इनको जो पृथ्वी का सफलतम जीवधारियों के समूह के रूप में माना जाता है। लाल सागर का जो लाल रंग होता है बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्राइकोडेस्थियम एरिथ्रियम नामक साइनोबैक्टीरिया के कारण ही दिखाई पड़ता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जो लाल सागर है, रेड सी है, उसके लाल रंग के लिए रिस्पॉन्सिबल बैक्टीरिया कौन सा है, तो ट्राइकोडेस्थियम एरिथ्रियम, कौन सा ब्लू ग्रीन एल्गी है। तो इस साइनोबैक्टीरिया का नाम याद रखिएगा, ट्राइकोडेस्थियम एरिथ्रियम। अब हम बात करेंगे लाइकेन के बारे में। लाइकेन से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक। तो लाइकेन थैलोफाइटा प्रकार की वनस्पति है, ठीक है, प्लांट है, जो कवक तथा शैवाल दोनों से मिलकर बनती है। इसमें कवक तथा शैवालों का संबंध परस्पर सहजीवी जैसा होता है। तो अगर आपका सिम्बायोटिक एसोसिएशन पूछा जाए कि लाइकेन किसका सिम्बायोटिक एसोसिएशन है, तो कवक मतलब कि फंजाई और शैवाल मतलब कि एल्गी का, ठीक है। तो एल्गी और फंजाई का जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप क्रिएट होने से जो बनता है वो है लाइकेन। लाइकेन वायु प्रदूषण के संकेतक होते हैं, किसके? एयर पॉल्यूशन के। तो जहां वायु प्रदूषण अधिक होता है वहां लाइकेन नहीं उगते हैं। अगर जहां की एयर जो है ज़्यादा पॉल्यूटेड है तो वहां पर लाइकेन की ग्रोथ नहीं होती है। पेड़ों की छालों पर उगने वाले लाइकेन को कॉर्टिकोल्स बोलते हैं तथा खाली चट्टानों पर उगने वाले लाइकेन को सेक्सीकोल्स बोलते हैं, ठीक है। तो कॉर्टिकोल्स क्या होते हैं? जो पेड़ों की छालों पर, बार्क पर उगते हैं वैसे लाइकेन को कॉर्टिकोल्स बोलते हैं, और जो खाली चट्टानों पर ग्रो करते हैं उनको सेक्सीकोल्स बोलते हैं। आगे चलते हैं, देखिए प्लांट जो आ, जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट होते हैं, ठीक, आवृतबीजी पौधे, उनको दो तरीके से क्लासीफाई किया जाता है, ठीक। तो एक यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक जनरल इंट्रोडक्शन देते हैं। तो जो एंजियोस्पर्म होते हैं, ठीक है, एंजियोस्पर्म, उनका दो क्लास, एक होता है मोनोकोटिलेडॉन, मोनोकोटिलेडॉन, ठीक है, और दूसरा इधर कर देते हैं, दूसरा जो होता है वो डाइकोटिलेडॉन।
ठीक है। मोनोकॉटिलिडॉन का मतलब होता है एक बीजपत्री और डाइकोटिलिडॉन का मतलब होता है द्विबीजपत्री, ठीक। तो ये जो है एंजियोस्पर्म मतलब कि जो आवृतबीजी पौधे होते हैं उनका क्लासिफिकेशन है। अब हम जानेंगे कि जो एक बीजपत्री जो पौधे होते हैं, ठीक, वह उनकी कौन सी फैमिली है और उनके कुछ एग्जाम्पल क्या हैं। तो ग्रेमनी जो पहले नाम हुआ करता था, आज की डेट में ग्रेमनी को जो है पोएसी बोला जाता है। क्या? पोएसी, ठीक। तो पोएसी, तो पोएसी या ग्रेमनी के अंतर्गत जई, गेहूं, मक्का, चावल, गन्ना, बाजरा, जवार और जौ आते हैं। ये एक बीजपत्री हैं, ठीक है। तो एक बीजपत्री का थोड़ा सा एक और क्लियर कर लीजिए कि जिनके जो सीड होते हैं या जो बीज होते हैं, आप उनको दो भागों में डिवाइड नहीं कर सकते, तोड़ नहीं सकते हैं, ठीक। तो अब जैसे आप गेहूं ले लीजिए चाहे चावल लीजिए, दो बराबर भागों में आप बांट नहीं सकते, तोड़ नहीं सकते। वहीं पे आप चना लीजिए, आप चना को जो है आप दो बराबर भागों में तोड़ सकते हैं। मटर ले लीजिए, उनको भी दो बराबर भागों में आप तोड़ सकते हैं। तो, तो जिनको आप जो है दो बराबर भागों में नहीं बांट सकते हैं वह एक बीजपत्री कहलाते हैं, मतलब कि मोनोकॉटिलिडन्स, ठीक। इसका एग्जाम्पल पोएसी फैमिली है और जिसके ये सब प्लांट हैं, ठीक। लिलिएसी की बात करते हैं, प्याज, लहसुन और सतावर जो है लिलिएसी फैमिली के अंतर्गत आते हैं। पामी फैमिली के अंतर्गत नारियल, सुपारी, ताड़ और खजूर आते हैं। म्यूजेसी में केला आता है, ठीक है। अगर केला पूछा जाए किस फैमिली से बिलोंग करता है तो म्यूजेसी। और मोनोकॉटिलिडॉन प्लांट है कि डाइकोटिलिडॉन, तो बताइएगा मोनोकॉटिलिडॉन, एक बीजपत्री। अब हम बात करेंगे द्विबीजपत्री के महत्वपूर्ण कुल मतलब कि फैमिली और उनके प्लांट। कुकरबिटेसी, तो कुकरबिटेसी का एग्जाम्पल है तरबूज, खरबूजा, कद्दू और परवल। मिर्टेसी में मेहंदी आता है, अमरूद आता है, यूकेलिप्टस और जामुन आता है। रोजेसी में सेब, गुलाब, नाशपाती और रसभरी आता है। अम्बेलीफेरी का एग्जाम्पल है लौंग, जीरा, धनिया, गाजर और सौंफ। अब हम बात करेंगे सोलनेसी फैमिली की। तो सोलनेसी फैमिली में आलू, बैगन, टमाटर, लाल मिर्च, धतूरा और तंबाकू इसके फैमिली, इस फैमिली के अंतर्गत आते हैं। कंपोजिटी फैमिली के अंतर्गत गुलदाउद, सूरजमुखी, सलाद, जिनिया और गेंदा का जो फूल होता है वो कंपोजिटी फैमिली के अंतर्गत आते हैं। और ध्यान दीजिए, यह पुराना नाम है, ठीक, यह पुराना नाम है। आज की डेट में कंपोजिटी को एस्टेरेसी बोलते हैं। कौन सी फैमिली बोलते हैं? एस्टेरेसी। रूटेसी फैमिली के बारे में बात कर लेते हैं। तो रूटेसी फैमिली के अंतर्गत जो खट्टे फल हैं जैसे कि नींबू, संतरा और मौसमी, ये रूटेसी फैमिली के सदस्य हैं। क्रूसीफेरी, क्रूसीफेरी को आज की डेट में ब्रेसिकेसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ब्रेसिकेसी। इसके अंतर्गत फूल गोभी, मूली, सलजम और सरसों आते हैं। मालवेसी के अंतर्गत कपास, भिंडी और गुड़हल आते हैं। अब हम बात करेंगे प्लांट हार्मोन। जिस तरीके से एनिमल में हार्मोन होते हैं उसी तरीके से पौधों के भी हार्मोन्स होते हैं। तो पौधों की जैविक क्रियाओं के बीच समन्वय स्थापित करने वाले रासायनिक पदार्थों को पादप हार्मोन या फाइटो हार्मोन्स कहते हैं। तो पादप हार्मोन में विशेषकर ऑक्सिन, जिबरेलिन, ठीक, cytokinin, abscisic acid, ethylene. Ethylene को खास तौर से याद रखिए, गैसीय रूप में पाया जाने वाला जो हार्मोन है, प्लांट हार्मोन, वो एथिलीन है। फ्लोरिजेंस, फूलों के खिलने वा-, खिलाने में जो सहायक हार्मोन होता है वो फ्लोरिजेंस होता है। इसी के इन्फ्लुएंस में पौधों में फूल खिलते हैं। तो ये है क्या पादप हार्मोन्स के नाम, auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid, ethylene और फ्लोरिजेंस। अब हम बात करेंगे कि पौधों में वाष्पोत्सर्जन की दर को किसमें नापते हैं। तो पौधों में वाष्पोत्सर्जन जो कि ट्रांसपायरेशन होता है उसको गेनांग पोटोमीटर द्वारा मापा जाता है। तो इसको बहुत अच्छे से ध्यान में रखिए, गेनोंग पोटोमीटर का प्रयोग वाष्पोत्सर्जन की दर को मापने में होता है। नींबू का लिटिल लीफ रोग कॉपर की कमी से होता है, मटर का मार्च रोग मैग्नीज की कमी से होता है, धान का खैरा रोग जिंक की कमी से होता है, फूल गोभी का विपटेल रोग मॉलिब्डेनम की कमी से होता है, पत्तियों में हरिमहीनता रोग, ठीक है, हरिमहीनता रोग कैल्शियम, कैल्शियम की मैग्नीशियम तथा मॉलिब्डेनम की कमी से होता है। तो हरिमहीनता मतलब कि जो उनका जो ग्रीन कलर जो है वो डल पड़ने लगता है, तो साफ पता चल जाएगा उसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम और मॉलिब्डेनम की कमी है। नींबू का डाईबैक रोग जो है कॉपर की कमी से होता है, आम का लिटिल लीफ रोग जस्ता की कमी से होता है, चुकंदर में हॉट रॉट रोग बोरॉन की कमी से होता है। तो चुकंदर में जो हॉट रो, हॉट रॉट रोग है वो बोरॉन की कमी से होता है। आगे हम लोग बात करेंगे आंवले में जो नेक्रोसिस रोग होता है वो बोरान की कमी से होता है। आलू का ब्लैक हट रोड भंडारण में ऑक्सीजन की कमी से होती है और सलजम में वाटर कोट रोग मैग्नीज की कमी से होता है। अब हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन या वर्गीकी के बारे में, ठीक है। तो देखिए, किसी भी चीज़ का अगर आप अध्ययन सुचारू रूप से या सहूलियत के साथ करना चाहते हैं तो उसका क्लासिफिकेशन जो है कैरेक्टर के आधार पे, लक्षणों के आधार पे करना जरूरी होता है, ठीक। तो इसी तरीके से जो जीव जंतु हैं, प्लांट हैं, उनके लिए भी वर्गीकी मतलब क्लासिफिकेशन की जरूरत पड़ती है। तो जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीव जंतुओं को उनकी समानताओं या असमानताओं के आधार पर छोटे बड़े समूहों में बांटा जाता है उसे क्या कहते हैं? वर्गीकी कहते हैं, ठीक है, वर्गीकी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि वर्गीकी क्या है, तो जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जीव जंतुओं को उनकी समानताओं असमानताओं के आधार पर छोटे बड़े समूहों में बांटा जाता है उसे वर्गीकी कहते हैं। अब जंतुओं के क्लासिफिकेशन में अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे प्रोटोजोआ। तो सबसे जो छोटे आ, आ, मतलब कि जो एकदम simplest form of living organism में आते हैं जंतुओं में, उसका जो संघ है, फाइलम है, वो है प्रोटोजोआ। तो इस संघ के जंतुओं में कोई उत्तक या अंग नहीं होता है, इनका शरीर नग्न या पॉलिकल द्वारा ढका होता है। इस संघ के अंतर्गत amoeba, Entamoeba histolytica, Entamoeba coli, Plasmodium, Euglena आदि ऐसे जीव आते हैं। अब इसके ऊपर का जो फाइलम है, इसे थोड़ा और एडवांस टाइप के जो एनिमल जंतु आते हैं वो पोरीफेरा में आते हैं। तो ये बहुकोशिकीय, देखिए प्रोटोजोआ में क्या था, इसमें जंतु में कोई उत्तक या अंग नहीं होता था। अब यहाँ पे पोरीफेरा में बहुकोशिकीय जलीय जंतु होते हैं जो कि साधारणतः चट्टान या किसी ठोस पदार्थ पर रहते हैं।
इनकी आकृति अनियमित, बेलनाकार, अंडाकार या शाखानुमा होती है। किसकी? पोरीफेरा जो संघ है उसके अंतर्गत आने वाले जंतुओं की। और इनके शरीर में उत्तक नहीं बनते हैं, टिश्यू लेवल तक का ऑर्गेनाइजेशन इनकी बॉडी में नहीं पाया जाता है। इस श्रेणी के अंतर्गत साइकॉन, हाइनोलेमा, स्पंजिया, स्पंजिया, यूप्लेक्टेला आदि जंतु आते हैं। संघ आर्थ्रोपोडा की अगर बात करें, फाइलम आर्थ्रोपोडा, तो इस संघ के जंतु थल, जल और वायु तीनों जगहों पर पाए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जल, थल, वायु तीनों जगह पर पाए जाने वाले इसी आर्थ्रोपोडा संघ के जंतु हैं। इस वर्ग के अंतर्गत आने वाले जंतु में क्या है? मक्खी, केकड़ा, मकड़ियाँ, किलनी, बिच्छू, तिलचट्टा, झींगा, रेशम का कीड़ा, कनखजूरा, निम्फॉन आदि आते हैं। अब हम बात करेंगे संघ मोलस्का, फाइलम मोलस्का के बारे में। तो इस संघ के अधिकांश जीव जो है वो समुद्री होते हैं, इस चीज को याद रखिए। ठीक है, तो मोलस्का समूह के जो जंतु होंगे अधिकांशतः यह समुद्री होते हैं, लेकिन कुछ जो है वो स्वच्छ जल में एवं स्थल पर भी पाए जाते हैं। इसके अंतर्गत Nautilus, octopus, Doris, Dentalium, Chiton Pila, Helix, Sepia आदि जीव आते हैं। इकाइनोडर्मेटा के बारे में बात करते हैं तो इस संघ में सभी जंतु जो है समुद्री होते हैं, इस चीज को आप नोट कर लीजिए। ठीक है, तो इकाइनोडर्मेटा के जो भी एनिमल होंगे वो, वह जो है वो समुद्र में ही पाए जाते हैं। समुद्र से मतलब है कि खारे पानी में, सेलाइन वाटर में ही ये मिलते हैं। ठीक, इसके अंतर्गत स्टार फिश, ब्रिटल स्टार, समुद्री आर्चिन, समुद्री खीरा, कुकुमेरिया, थायोन, ये सब एग्जाम्पल हैं संघ इकाइनोडर्मेटा के जंतुओं के। अब हम बात करेंगे संघ कार्डेटा। ठीक है, तो इस संघ में शार्क, टारपीडो, रोहू, कतला, सिंगी, मांगूर, गरई, एनाबॉस आदि जो है वो इस संघ कार्डेटा के अंतर्गत आते हैं। शार्क को डॉग फिश तथा टारपीडो को इलेक्ट्रिक रे के नाम से भी बोला जाता है। ठीक, उभयचर वर्ग की अगर हम बात करें, ठीक है, तो उभयचर वर्ग में मेढक, सैलामेंडर, प्रोटिसस और सायरन आते हैं। ठीक, रेप्टाइल क्लास की बात करें हम लोग तो इसमें सरीसृप वर्ग में तो कछुआ, कच्छप, कछुआ, गोह, करैत, अजगर, घड़ियाल, नाग, एलिगेटर आज जो है वो सरीसृप वर्ग में आते हैं। बागरिस का साधारण नाम करैत है और नाजा का साधारण नाम कोबरा है। अब हम बात करेंगे विटामिन एवं पोषण संबंधित चैप्टर के बारे में। तो 1911-12 में पोलैंड के वैज्ञानिक कैसिमिर फंक ने पहली बार विटामिन शब्द का प्रयोग किया। तो सबसे पहले विटामिन शब्द का प्रयोग किसने किया? कैसिमिर फंक ने। अब तक विटामिन की कुल दो श्रेणियां हैं, ठीक, एक वो जो जल में घुलनशील विटामिन है, दूसरे वो जो वसा में घुलनशील विटामिन है। तो जल में घुलनशील विटामिन में बी और सी है और वसा में घुलनशील विटामिन ए, डी और ए, डी, ई एवं के हैं। अब हम इनको थोड़ा सा विस्तार से जानेंगे। ठीक, तो एक ये लिस्ट दी हुई है, इधर एक विटामिन है, स्रोत का नाम दिया हुआ है और उससे कमी, कमी से उत्पन्न होने वाले रोग।
विटामिन ए, जिसका केमिकल नेम रेटिनॉल होता है, विटामिन ए के लिए आपको गाजर, हरी सब्जियां, दूध, मक्खन, अंडा, यकृत, मछली आदि, मछली का तेल, इसका सेवन करना चाहिए और इसकी कमी से जीरोप्थेल्मिया और रतौंधी नामक रोग होता है। विटामिन बी वन, जिसको, जिसका केमिकल नेम थायमिन है, इसका सोर्स है सोयाबीन, अनाज, दूध, फलियां, ठीक, और इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन, अंडा, पनीर, मांस, ईस्ट, हरी पत्तेदार सब्जियां, ठीक, ये इसके सोर्स हैं। इसकी कमी से किलोसिस, त्वचा का फटना, आंखों का लाल होना जो है इसकी कमी से होता है, ठीक, विटामिन बी टू से। विटामिन बी थ्री की अगर हम बात करें तो निकोटिनिक अम्ल या नियासिन जो होते हैं, इसका केमिकल नेम है दूध, अंडे, फलियां, मछली, ईस्ट, मांस, इसके खाने से इसकी कमी दूर होती है, ठीक। चर्म रोग या प्लेग्रा या फोर डी जो सिंड्रोम होता है वो विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम पेंटोथेनिक अम्ल है। मूंगफली, मांस, दूध, अंडे खाने से इसकी कमी पूर्ति होती है। बाल सफेद होना या ग्रोथ का रुकना जो है विटामिन बी फाइव की वजह से। विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन इसका केमिकल नेम है। अनाज, मांस, ईस्ट और दूध खाने से इसकी कमी दूर होती है। एनीमिया और चर्म रोग का कारण जो है विटामिन बी सिक्स की कमी है। विटामिन बी सेवन इसका केमिकल नेम बायोटीन है। मांस, गेहूं, अंडा, सब्जी, फल इसका सेवन करना चाहिए इसकी कमी को दूर करने के लिए। इसकी कमी से बालों का झड़ना और लकवा जैसी बीमारी हो सकती है। विटामिन बी नाइन जिसको फोलिक अम्ल बोलते हैं, हरी सब्जियां, फलियां, ईस्ट, मांस, अंडे खाना चाहिए। और इसकी कमी से कुंठित वृद्धि होती है, मतलब कि जो ग्रोथ है वो प्रॉपर नहीं होती है। रक्त क्षीणता मतलब कि एनीमिया की कंडीशन देखने को मिलती है। विटामिन बी ट्वेल्व जो है साइनोकोबालामिन इसका केमिकल नेम है। दूध, मछली, अंडा, मांस, आंत के जीवाणु, ठीक, साइनोकोबालामिन की, के कमी को पूरा करते हैं। इसकी कमी से एनीमिया और पांडु रोग मतलब कि कभी-कभी जॉन्डिस टाइप की शिकायत देखने को मिलती है। विटामिन सी इसका केमिकल नेम है एस्कॉर्बिक एसिड। आंवला, नींबू, टमाटर और खट्टे फलों से प्राप्त होता है। स्कर्वी रोग इसकी कमी से होता है। विटामिन डी कैल्सीफेरॉल इसका केमिकल नाम है। मछली का तेल, मक्खन, अंडा तथा सूर्य का प्रकाश का उपस्थित होना जरूरी है विटामिन डी के लिए। ऑस्टियोमेलेशिया रोग इसकी कमी से होता है और बच्चों में रिकेट्स रोग या सूखा रोग जो है वो विटामिन डी की कमी से होता है। Vitamin E chemical name tocopherol है। सोयाबीन, अंडे की जर्दी और गेहूं तेल से विटामिन ई प्राप्त होता है। जननांग तथा पेशियां कमजोर, जनन क्षमता की कमी जो है वो विटामिन ई की कमी से होता है। विटामिन के के बारे में बात करते हैं। नेप्थोक्विनोन इसका रासायनिक नाम है। सोयाबीन, आंत की बैक्टीरिया और हरी सब्जियां, अंडा, ये जो है सोर्स है विटामिन के के। रक्त का थक्का न जमना जो है विटामिन के की कमी से होता है। अब हम बात करेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में, पाचन तंत्र के बारे में। तो विभिन्न भौतिक व रासायनिक क्रियाओं एवं एंजाइम की सहायता से भोज्य पदार्थों का सरल, छोटे व घुलनशील अणुओं में बदलना पाचन कहलाता है।
अब पाचन तंत्र में क्या क्या होता है? आहार नाल और संबंधित जो पाचन ग्रंथियां हैं वह पाचन तंत्र को बनाती हैं, ठीक। तो आहार नाल में क्या आता है? मुख गुहा, ग्रास नली, ग्रास नली के बाद अमाशय, अमाशय के बाद आंत, ठीक। तो मुख गुहा में लार, टाइनिल एंजाइम या लारी एंजाइम होते हैं। ग्रास नली में भोजन को अमाशय तक ले जाने का काम जो है ग्रास नली या उसोफेगस करता है। अमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलता है जो कि प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है। पेप्सिन एंजाइम अमाशय में होता है। तो प्रोटीन के पाचन का प्रारंभ कहाँ होता है? अमाशय में, स्टोमक में। आंत में दो क्लास है, एक छोटी आंत, एक बड़ी आंत। छोटी आंत में वसा का पाचन, प्रोटीन का पाचन और कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है और बड़ी आंत में जल का अवशोषण होता है, ठीक है। अब जो संबंधित जो पाचन ग्रंथियां हैं उनमें हम सबसे पहले बात करेंगे लार ग्रंथि के बारे में, ठीक। तो लार ग्रंथि में टाइलिन, टाइलिन जो एंजाइम है वो स्टार्च के पाचन के लिए सहायक है। लाइसोजाइम भी पाया जाता है, लार ग्रंथियों के द्वारा सिक्रेट होता है लाइसोजाइम। यकृत के द्वारा जो है बाइल जूस का उत्पादन होता है, ग्लाइकोजेनेसिस की प्रक्रिया यकृत में होती है। यूरिया की सिंथेसिस यकृत में होती है, मतलब कि लीवर में। और मानव की सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वो लीवर ही है। अब हम बात करेंगे पित्ताशय मतलब कि गाल ब्लैडर के बारे में। वसा का इमल्सिफिकेशन, ठीक है। तो इसमें जो बाइल जूस होता है वह फैट का इमल्सिफिकेशन करता है। इमल्सिफिकेशन का मतलब ये होता है कि फैट को छोटे छोटे फैट ग्लोब्यूल्स में बनाने का काम करता है, जिससे कि जो फैट को पचाने वाले एंजाइम है इस पे सही से काम कर सकें। वसा का भंडारण भी जो है वो पित्ताशय में होता है, ठीक। पित्त की बात करें बाइल, तो इसका पीएच मान जो है 7.7 होता है, मतलब कि यह बेसिक नेचर का होता है, क्षारीय प्रकृति का होता है। लिपिड्स के पाचन और अवशोषण में सहायक होता है। अब हम बात करेंगे पेनक्रियाज के बारे में, ठीक। तो पेनक्रियाज मतलब अग्नाशय, तो अग्नाशयी रस का संश्लेषण करता है। इंसुलिन, ग्लूकागॉन, सोमेटोस्टेटिन नामक हार्मोन का स्रावण भी इंसुलिन से ही होता है। तो इंसुलिन में जैसा कि आप जानते हैं कि लैंगरहैंस ऑफ बीटा सेल्स होती हैं, वहां से इंसुलिन का सिक्रेशन होता है, ठीक। और उसकी जो बी, अ, अल्फा सेल्स होती हैं, अल्फा सेल्स वहां से जो है ग्लूकागॉन हार्मोन का सिक्रेशन होता है और बीटा सेल से इंसुलिन का सिक्रेशन होता है। अब हम बात करेंगे प्रमुख एंजाइम के बारे में। तो सुक्रोज ये क्या करता है? सुक्रोज या सुक्रोज को ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज में परिवर्तित करता है। टाइलिन स्टार्च को पचाता है। माल्टेज माल्टोज को ग्लूकोज शर्करा में परिवर्तित करता है। लाइपेज या एमएलसीकृत वसाओं को ग्लिसरीन एवं फैटी एसिड में परिवर्तित करता है। लैक्टेज की बात करें, यह लैक्टोज का ग्लूकोज एवं गैलेक्टोज में परिवर्तित करता है। इरेप्सिन की बात करें तो यह जो बची प्रोटीन है पेप्टोज को अमीनो अम्ल में परिवर्तित करता है। कंकाल तंत्र की बात करें हम लोग, ठीक है, स्केलेटन में, तो कंकाल तंत्र में जो है इसका विभाजन जो है वो अक्षीय कंकाल, उपांगीय कंकाल में करते हैं, ठीक है। तो अगर पूरे जो स्केलेटन है इसके अगर विभाजन की बात करें जाए पूरी हड्डियों की, तो मनुष्य के शरीर में कुल जो है वो 206 हड्डियां होती हैं, ठीक है। लेकिन बाल्यावस्था में कुल हड्डियों की संख्या जो है 208 होती है, मतलब कि बचपन में। रीढ़ की हड्डियों की संख्या 26 होती है और सिर की कुल की हड्डियों, सिर में जो टोटल हड्डियां होती हैं उनकी संख्या होती है 29। कपाल, ठीक, मस्तिष्क में 8 होती हैं। फेशियल में मतलब चेहरे में 14 हड्डियां होती हैं। पसलियों की संख्या 24 होती है, मतलब कि 12 जोड़ी। कान में जो टोटल हड्डियों की संख्या होती है 6, मतलब कि लेफ्ट और राइट में तीन तीन होते हैं, उस प्रकार 6 हो गए, ठीक। कार्य की बात करें, ठीक, कंकाल तंत्र काम क्या करता है, तो शरीर को एक निश्चित आकार प्रदान करने का काम कंकाल करता है। पेशियों को जोड़ने का आधार भी कंकाल करता है। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण करता है। शरीर के कोमल अंगों की सुरक्षा करता है। अन्य तथ्य की बात करें तो सबसे बड़ी हड्डी फीमर जांघ की होती है, सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस कान की होती है। मांसपेशी एवं अस्थि को जोड़ने को टेंडन कहते हैं। अस्थि से अस्थि के जोड़ को लिगामेंट्स कहते हैं, ठीक। अब हम बात करेंगे श्वसन तंत्र के बारे में, ठीक है, रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो श्वसन तंत्र के अंतर्गत वे सभी अंग आते हैं जिनसे होकर वायु का आदान प्रदान होता है। इन अंगों में सबसे महत्वपूर्ण अंग फुफ्फुस होता है, जहां पर गैसों का एक्सचेंज होता है, ठीक है। अब इसके जो कंपोनेंट्स होते हैं उसकी बात करें तो मनुष्य के श्वसन तंत्र के अंग क्या हैं, स्वर यंत्र, लैरिंक्स बोलते हैं, और लंग्स, ठीक है, और नासिका मतलब कि नाक। तो मुख द्वार के ठीक ऊपर स्थित होता है। स्वर यंत्र क्या होता है, ग्रसनी को श्वास नली से जोड़ता है और मुख्य कार्य ध्वनि का उत्पादन करना, खांसने, निगलने, श्वासोच्छ्वास मतलब कि सांस लेने और छोड़ने में, तो श्वसन मार्ग की सुरक्षा करने में सहायक होता है स्वर यंत्र। तो जो गला होता है, ठीक वहीं पे इसमें जो है ये स्वर यंत्र फिट होता है। फेफड़ा लंग्स की बात किया जाए तो यह स्पंजी गुलाबी थैलीनुमा रचना होता है, या इसकी जो संख्या होती है वह एक जोड़ी होती है। कितनी होती है, एक जोड़ी, कुछ इस तरीके से लंग्स दिखाई पड़ता है, ठीक है। गैसों का आदान प्रदान करना, दायां फेफड़ा थोड़ा बड़ा होता है और प्रत्येक फेफड़े में लगभग 15 करोड़ वायु कोष्ठक एल्वियोलाई होते हैं। UPPSC प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि एल्वियोलाई जो है किस में पाए जाते हैं, तो फेफड़ा याद रखेगा। फ्लूरल मेम्ब्रेन फेफड़ों की सुरक्षा करता है, तो फ्लूरल मेम्ब्रेन जो है फेफड़ों की सुरक्षा करने वाली झिल्ली है। अब हम बात करेंगे उत्सर्जन तंत्र के बारे में। तो शरीर कोशिकाओं के से वर्ज्य या विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने की क्रियाविधि को उत्सर्जन कहते हैं, ठीक। देखिए मनुष्य में उत्सर्जन तंत्र में कौन-कौन सहायक होते हैं, तो वृक्क है, फेफड़ा, त्वचा, यकृत और आंत, ठीक है। तो आंत क्या करता है, अनपचे भोजन को शरीर से बाहर निकालता है, ठीक है। वृक्क क्या करता है, रक्त में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता का नियंत्रण करता है, शर्करा, अमीनो अम्ल आदि का निष्कासन करने का काम करता है, अपशिष्ट पदार्थों को मूत्र के रूप में बाहर करना वृक्क का काम है। इसके अलावा दवाइयाँ, विष आदि जिसका प्रयोजन शरीर में नहीं होता है उन्हें भी बाहर निकालने का काम किडनी ही करती है। तो इस वजह से जो अनर्गल जो लोग दवाइयाँ या टेबलेट्स वगैरह खाते हैं उनका जो सबसे ज़्यादा इफेक्ट होता है वो किडनी ही होती है।
फेफड़ा की बात करें हम लोग तो यह दो प्रकार के गैसीय पदार्थों कार्बन डाइऑक्साइड और जल वाष्प का उत्सर्जन करता है। लहसुन, प्याज और कुछ मसालों का भी उत्सर्जन करता है, ठीक है। त्वचा की बात करें, उपस्थित तेलीय ग्रंथियां एवं श्वेत ग्रंथियां क्रमशः की सीबम और पसीने का स्राव करती है। और यकृत क्या करता है? तो आवश्यकता से अधिक अमीनो अम्ल तथा रुधिर के अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित कर उत्सर्जन में भूमिका निभाता है। हीमोग्लोबिन का विखंडन कर उन्हें रक्त प्रवाह से अलग करना, एल्कोहल का निराविषण करना यह यकृत का काम है। अब हम बात करेंगे तंत्रिका तंत्र के बारे में, ठीक। तो तंत्रिका तंत्र में दो भाग हैं, एक है मेरुरज्जु और दूसरा है मस्तिष्क, ठीक है। तो मेरुरज्जु का कार्य क्या है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण करता है, मतलब कि रिफ्लेक्स एक्शन को कंट्रोल करने का काम स्पाइनल कॉर्ड मतलब कि मेरुरज्जु करता है, ठीक है। मस्तिष्क से आने जाने वाले उद्दीपनों का भी कंडक्शन, संवहन मस्तिष्क मेरुरज्जु का ही काम है, ठीक है। अब हम बात करेंगे तंत्रिका तंत्र के कार्य के बारे में, ठीक। तो सोचने, समझने तथा किसी चीज को याद रखने के साथ ही विभिन्न अंगों के कार्यों में सामंजस्य तथा संतुलन स्थापित करने का कार्य कौन करता है? यही तंत्रिका तंत्र। मस्तिष्क की बात करें तो मस्तिष्क जो है वो दो तरीके का, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। इस तरीके से तीन क्लासिफिकेशन है। क्या? अग्र मस्तिष्क, दूसरा मध्य मस्तिष्क और तीसरा क्या है? पश्च मस्तिष्क। अब एक एक को हम लोग स्टडी करेंगे कि जो अग्र मस्तिष्क है वो कौन, उसमें कौन कौन से सब पार्ट होते हैं। तो एक है प्रमस्तिष्क जिसको सेरिब्रम बोलते हैं, हाइपोथैलेमस और थैलेमस। सेरिब्रम में क्या होता है? तो अंतर संवेदी सहभागिता, स्मरण, संपर्क आदि के लिए उत्तरदायी है। हाइपोथैलेमस भूख, प्यास, प्यार, घृणा, परितृप्ति तथा ताप को नियंत्रित करने का काम हाइपोथैलेमस करता है। थैलेमस क्या करता है? सूचना प्रसारण का केंद्र थैलेमस होता है। मध्य मस्तिष्क की बात करें तो मध्य मस्तिष्क संतुलन एवं आंख की पेशियों को नियंत्रित करने का केंद्र होता है। पश्च मस्तिष्क की बात करें तो पोन्स और सेरिबेलम, ठीक, सेरिबेलम को अनुमस्तिष्क बोलते हैं, ठीक है, और मेडुला ऑब्लांगेटा पश्च मस्तिष्क के भाग हैं। पोन्स मस्तिष्क के विभिन्न भागों को जोड़ने का काम करता है। सेरिबेलम क्या करता है? समन्वय, संतुलन, ऐच्छिक पेशियों की गतियों का नियंत्रण सेरिबेलम के द्वारा होता है। मेडुला ऑब्लांगाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मेडुला ऑब्लांगाटा के जो भी काम हैं उनको आप अच्छे से रट के रखिए, ठीक। तो हृदय की धड़कन को नियंत्रण करना, रक्तचाप का नियंत्रण, श्वास की गति का नियंत्रण मेडुला ऑब्लांगाटा करता है। खांसना, छींकना, उल्टी का नियंत्रण, पाचक रसों का स्राव सब जो है मेडुला ऑब्लांगाटा के द्वारा होता है। अब हम बात करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट फिजियोलॉजी का पार्ट है वो है रुधिर परिसंचरण तंत्र। अब रुधिर परिसंचरण तंत्र मतलब कि ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम को देखते हैं। मनुष्य तथा जंतुओं, कशेरुकियों को एवं कुछ अकशेरुकियों में शरीर के भीतर पदार्थों के परिवहन के लिए एक तंत्र सुविकसित होता है जिसको परिसंचरण तंत्र कहते हैं। और परिसंचरण तंत्र में जो उसके जो पार्ट हैं उसको अगर हम देखें तो उसके दो भाग हैं, क्या? एक है हृदय और दूसरा जो है रुधिर नलिकाएं, ठीक। तो पहले हम लोग हृदय से स्टार्ट करेंगे। तो हृदय कुछ इस तरीके का इसका स्ट्रक्चर होता है हार्ट का, ठीक। तो हार्ट में संपूर्ण शरीर में रुधिर का परिसंचरण करना इसका काम होता है। मनुष्य के हृदय में चार कोष्ठक होते हैं, आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर, ठीक है, जो दायां तथा बायां अलिंद तथा दायां तथा बायां निलय कहलाते हैं, ठीक है। ये जो है अलिंद कहलाते हैं और ये जो है वो निलय कहलाते हैं। मनुष्य में हृदय सामान्यतः बहत्तर बार प्रति मिनट स्पंदन करता है, मतलब कि धड़कता है, और हृदय की धड़कन को इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ द्वारा मापते हैं। तो अगर हृदय की धड़कन मापने की बात पूछी जाए तो क्या बताएंगे? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। हृदय दो धड़कनों के बीच में आराम करता है, तो दो धड़कनों के बीच का जो गैप होता है उसी में हार्ट आराम करता है। कार्य की बात किया जाए परिसंचरण तंत्र के, के कार्य क्या है, अब ओके कार्य बाद में बात करेंगे, पहले हम लोग अवयव की बात करते हैं। इसके कंपोनेंट है, हृदय हो गया। अब हम बात करेंगे जो रुधिर नलिकाएं हैं उनके बारे में, ठीक है। तो ब्लड वेसल्स में दो तरीके के होते हैं, धमनियां और शिराएं। तो धमनियां क्या होते हैं? रुधिर को हृदय से विभिन्न अंगों में जो पहुंचाती हैं वो आर्टरीज या धमनियां कहलाती हैं। फुफ्फुस धमनी के अतिरिक्त सभी धमनियों में शुद्ध रुधिर प्रवाहित होता है। शुद्ध रुधिर से मतलब होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। सिराएं क्या होती हैं? विभिन्न अंगों से रुधिर को हृदय तक जो ले जाती हैं वह सिराएं कहलाती हैं और ये रुधिर को एकत्रित करने का भी काम करती हैं। फुफ्फुस शिरा के अतिरिक्त सभी शिराओं में अशुद्ध रुधिर प्रवाहित होता है। अशुद्ध रुधिर से मतलब है नॉन ऑक्सीजनेटेड ब्लड, मतलब कि इस ब्लड में होगा कार्बन डाइऑक्साइड। रुधिर वाहिनियों की बात किया जाए तो धमनियों को शिराओं से जोड़ती हैं। क्या? रुधिर वाहिनाएं। अब हम बात करेंगे परिसंचरण तंत्र के कार्य के बारे में। फेफड़ों से शरीर की कोशिकाओं एवं ऊतकों तक ऑक्सीजन का परिवहन करना, अमोनिया, यूरिया, यूरिक अम्ल आदि का शरीर के विभिन्न भागों में उत्सर्जी अंगों तक परिवहन, हार्मोन का अंतःस्रावी ग्रंथि से लक्षित अंगों तक ग्लूकोज का परिवहन, वसी अम्ल, विटामिन आदि का अवशोषण का शरीर के विभिन्न भागों तक परिवहन। यह काम है किसका? परिसंचरण तंत्र का। अब हम बात करेंगे परिसंचरण तंत्र के प्रकार, ठीक है। तो एक जो होता है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है और एक होता है क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, मतलब कि खुला परिसंचरण तंत्र और बंद परिसंचरण तंत्र। तो खुला परिसंचरण तंत्र क्या होता है? रुधिर का दाब तथा कम, ठीक, इसमें जो है रुधिर का दाब जो है वो थोड़ा सा कम होता है, कम गति से बहता है, ठीक, रुधिर का दाब तथा कम गति से बहता है। यह ये, ये जो पाया जाता है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम तिलचट्टा में, कीट में, मकड़ी में, मतलब कि जो छोटे जीव जंतु हैं उनके अंतर्गत ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है। बंद परिसंचरण तंत्र क्या होता है? रुधिर बंद नलिकाओं में बहता है, ठीक, सभी कशेरुकियों में इस तरीके का बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, इंक्लूडिंग ह्यूमन बींग्स, मानव। थोड़ा हम लोग अब रुधिर को जान लें कि रुधिर आखिर होता क्या है। देखिए इसका पीएच मान जो है 7.4 होता है। ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि रुधिर का पीएच मान कितना होता है, तो यह बेसिक नेचर का होता है और पीएच मान होता है 7.4। यह तरल संवहनी संयोजी ऊतक है जिसमें रुधिर कणिकाएं, प्लाज्मा, हीमोग्लोबिन, प्लाज्मा प्रोटीन आदि उपस्थित होते हैं। तो यह कंपोजिशन हो गया किसका? ब्लड का, ठीक है।
मानव रुधिर में जो है वह दो चीजें होती हैं मुख्यतः, एक होता है प्लाज्मा जो कि पचपन प्रतिशत होता है और एक होता है रुधिराणु। मतलब अगर, मतलब कि अगर आपसे पूछा जाए कि ब्लड जो है वो किससे मिलकर बना होता है, तो रुधिराणु और प्लाज्मा से। रुधिराणु जो है 45% होते हैं, ठीक, और प्लाज्मा जो है 55% होता है। यह हो गया ब्लड का कंपोजिशन। अब हम बात करेंगे इस प्लाज्मा में क्या कंपोजिशन होता है, तो इस प्लाज्मा में 91% जो है पानी होता है, जल होता है। इसके अलावा कार्बनिक पदार्थ और अकार्बनिक पदार्थ होते हैं, मतलब कि ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस। ब्लड्स की अगर हम बात करें तो जो रुधिराणु होते हैं, मतलब कि ब्लड सेल्स जो होती हैं या ब्लड कॉर्पस्कल्स, उसमें तीन तरह के की जो है वो रुधिराणु पाए जाते हैं। एक है प्लेटलेट्स जो कि रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है। दूसरे श्वेत रुधिराणु जिनको डब्ल्यूबीसी बोलते हैं, व्हाइट ब्लड कॉर्पस्कल्स, और तीसरा लाल रुधिराणु मतलब कि आरबीसी, रेड ब्लड कॉर्पस्कल्स, ठीक है। डब्ल्यूबीसी का काम क्या होता है? रोगों से प्रतिरक्षा, ठीक है। तो रोगों से लड़ने की जो ताकत मिलती है वह डब्ल्यूबीसी की मात्रा पे डिपेंड करता है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि जो लाल रुधिराणु होते हैं, ठीक है, उसमें, उसमें अगर बात किया जाए तो एंटीजन और एंटीबॉडी पाए जाते हैं, ठीक। तो एंटीजन ए और एंटीजन बी और इसी तरह से एंटीबॉडी ए और एंटीबॉडी बी भी पाए जाते हैं। अगले फैक्ट में हम लोग बात करेंगे कि जो ब्लड ग्रुप है, ठीक है, ब्लड ग्रुप आप लोगों ने सुना भी होगा। तो ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? तो खोज करता है कार्ल लैंडस्टीनर, और इनको जो है नोबेल प्राइज भी इसके लिए मिला था। तो ब्लड ग्रुप जो है वो चार तरीके के होते हैं, blood group A, blood group B, blood group A B और ओ, ठीक है। अब बात करेंगे कि जो आरबीसी में एंटीजन और एंटीजन बी होता है, ए और बी होता है, इन ब्लड ग्रुप समूहों में किसमें एंटीजन ए होता है, एंटीजन बी होता है, या दोनों होते हैं या अनुपस्थित होते हैं, ठीक है। एंटीजन ए व एंटीबॉडी बी उपस्थित होता है किसमें? ब्लड ग्रुप ए में। ब्लड ग्रुप बी में क्या होता है? एंटीजन बी होता है और एंटीबॉडी ए उपस्थित होता है। ब्लड ग्रुप ए बी में क्या होता है? एंटीजन ए और बी दोनों उपस्थित होते हैं, इसमें एंटीबॉडी नहीं होता है और इसी वजह से यह क्या है? सर्वग्राही कहते हैं। मतलब कि जो person blood group A B वाले होते हैं वह किसी भी व्यक्ति वाले से, किसी भी व्यक्ति से जो है वो ब्लड ले सकते हैं, या ये कहा जाए किसी भी ब्लड ग्रुप को वो ले सकते हैं, क्योंकि इनमें एंटीबॉडी होता ही नहीं है। ओ की अगर बात करें तो इनमें एंटीजन अनुपस्थित होता है और एंटीबॉडी ए और बी दोनों उपस्थित होते हैं, ठीक। यह जो है वो सर्वदाता है, ठीक, क्या सर्वदाता है, लेकिन ये केवल और केवल जो है ब्लड ग्रुप ओ वाले से ही ब्लड ले पाएगा, सबको दे सकता है लेकिन सबसे ले नहीं सकता। देखिए, जो एंटीजन ए और एंटीजन बी हैं, एंटीजन की उपस्थिति में एक विशेष प्रकार की प्रोटीन पाया जाता है जिसे एंटीबॉडी कहते हैं, ठीक है। तो एंटीबॉडी एंटीजन जब एब्सेंट होते हैं तो उनके एब्सेंस में जो एक स्पेशल टाइप की प्रोटीन होती है उसको एंटीबॉडी बोलते हैं। अब हम बात करेंगे एंडोक्राइन क्राइन ग्लैंड्स के बारे में, अंतःस्रावी ग्रंथियों के बारे में। तो इधर जो है अंतःस्रावी ग्रंथि का नाम दिया हुआ है और उनके द्वारा स्रावी जो प्रमुख हार्मोन है उनके नाम दिए हुए हैं, ठीक है। तो पीयूष ग्रंथि, इसके द्वारा सोमैटोट्रॉपिक हार्मोन का सिक्रेशन होता है, इसे मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं और इसे growth hormone, thyrotropic hormone secrete होता है। इसका भार 0.6 ग्राम होता है, ठीक। वैसोप्रेसिन, ऑक्सीटोसिन, मेलानोसाइट प्रेरक हार्मोन इसी के द्वारा सिक्रेट होते हैं। अब हम बात करेंगे अवटु ग्रंथि के बारे में, ठीक, या थायराइड ग्लैंड के बारे में। इसके द्वारा स्रावित हार्मोन है थायरॉक्सिन। पैराथायराइड या परावटु ग्रंथि, इसके द्वारा पैराथायराइड हार्मोन सिक्रेट होता है, कैल्सीटोनिन हार्मोन सिक्रेट होता है। एड्रिनल ग्लैंड, जिसको सुप्रारीनल ग्लैंड भी कहते हैं, इसके द्वारा ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स और सेक्स हार्मोन सिक्रेट होते हैं। थाइमस ग्रंथि की अगर बात की जाए तो थाइमोसिन, थाइमिन वन, थाइमिन दो इसके द्वारा सिक्रेट होते हैं। पेनक्रियाज या अग्नाशय, अल्फा सेल्स के द्वारा ग्लूकागॉन, बीटा सेल्स के द्वारा इंसुलिन और डेल्टा सेल के द्वारा सोमैटोस्टेटिन नामक हार्मोन सिक्रेट होता है। और इसमें पेनक्रियाज में जो एफ सेल्स होती हैं वह अग्नाशयी पॉलीपेप्टाइड बनाती हैं। क्या अग्नाशयी मतलब पेनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड एफ सेल्स के द्वारा बनता है। तो यहाँ पे जो पेनक्रियाज है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसकी अल्फा सेल्स क्या सिक्रेट करेगी? ग्लूकागॉन। ग्लूकागॉन हार्मोन का क्या काम होता है? या जो लीवर में ग्लाइकोजन होता है उसको ग्लूकोज में कन्वर्ट करने का काम करता है। अब ब्लड में सप्लाई होती है उस ग्लूकोज की, जब शरीर में जो है, शरीर के ब्लड में जो है वो ग्लूकोज की कमी होती है। बीटा सेल्स क्या करती है? जब ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा अधिक हो जाती है तो उस एक्स्ट्रा ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके लीवर में संचित करता है। कौन? Insulin. Delta cell somatostatin hormone का सिक्रेशन करता है और एफ सेल्स अग्नाशयी पॉलीपेप्टाइड का सिक्रेशन करते हैं। अब हम बात करेंगे पेनक्रियाज या सॉरी अंडा से, ओवरी है ये, ठीक है, ओवरी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो एस्ट्रोजन हार्मोन जो है ओवरी के द्वारा सिक्रेट होता है। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन गर्भ का निर्धारण जो है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन के द्वारा होता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे एक और हार्मोन है जो ओवरी के द्वारा सिक्रेट होता है, रिलैक्सिन, ठीक है। तो जब प्रेगनेंसी के बाद जब रिलैक्सिन हार्मोन का सिक्रेशन जो है बर्थ मतलब कि बच्चे के जन्म के समय जो है वो सिक्रेट होता है रिलैक्सिन हार्मोन, जिससे कि बच्चे का जो जन्म होता है वो काफ़ी आसानी से या सुचारू रूप से हो जाता है, ठीक, रिलैक्सिन हार्मोन की वजह से। वृषण की बात करें टेस्टिस, तो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो कि पुरुषों में सेक्रेट होता है वो टेस्टिस के द्वारा होता है, ठीक। एड्रेनलिन मेडुला की अगर हम बात करें तो एड्रेनलिन हार्मोन, ठीक, का सिक्रेशन एड्रेनलिन मेडुला के द्वारा होता है। इसको फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन भी बोलते हैं।
अब हम बात करेंगे चिकित्सा से संबंधित आविष्कारों के बारे में, ठीक है। तो इधर आविष्कार दिया हुआ है और इधर जो है उसके आविष्कारकर्ता, मतलब कि किन्होंने उसका आविष्कार या खोज किया था। तो विटामिन की अगर हम बात करें, फंक ने इसकी खोज की थी, विटामिन ए और बी मैकुलन ने इसकी खोज की थी, विटामिन डी हॉपकिंस ने। ये ये एग्जाम में अक्सर पूछे गए और खास तौर से MPPSC की अगर बात किया जाए या एसएससी के एग्जाम की बात किया जाए तो यहाँ से प्रश्न को भंडार हैं, ठीक। इंसुलिन बैंटिंग एवं बेस्ट ने इसको खोजा था, penicillin A Fleming, DDT Paul Muller, polio के वैक्सीन का आविष्कारक जॉन सॉल्क है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पोलियो वैक्सीन जॉन सॉल्क का नाम याद रखिएगा। विषाणु हम लोग पढ़ चुके हैं ऊपर, विषाणु को किसने खोजा है? रशियन साइंटिस्ट बॉटनिस्ट इवानोव्स्की, कब? अठारह सौ बानवे वायरस की खोज की थी। आर एस फैक्टर की खोज लैंडस्टीनर ने किया था, बीसीजी का टीका का आविष्कार यूरिन कॉलमेट ने किया था, डीएनए की खोज वाटसन एंड क्रिक ने किया था और इनको नोबेल प्राइज भी प्राप्त हुआ था। हैजा के रोगाणु जो होते हैं रॉबर्ट कॉच के द्वारा खोजा गया था। रेबीज का टीका, रेबीज वैक्सीन जो है लुइस पास्टर के द्वारा इसका आविष्कार किया था। जेनेटिक कोड हरगोविंद खुराना, हरगोविंद खुराना को जो है 1968, ध्यान दीजिएगा 1968 में नोबेल प्राइज भी मिला था इसके लिए। चेचक का टीका, जो चेचक का टीका है एडवर्ड जेनर के द्वारा आविष्कार किया गया था, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि मानव शरीर से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं, फैक्ट्स हैं, उनके बारे में। मस्तिष्क का भार अगर आपसे पूछा जाए तो क्या बताएंगे? लगभग 1400 ग्राम का मस्तिष्क का भार होता है। यूरिन का पीएच मान, मूत्र का पीएच मान 6 होता है, मतलब कि एसिड नेचर का होता है। क्या? यूरिन अम्लीय होता है। रक्त का पीएच मान होता है 7.4। शरीर में कुल पेशियों की संख्या होती है छह सौ उनतालीस। शरीर का तापक्रम सामान्यतः जो है 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, ये है फ़ारेनहाइट में। अगर डिग्री सेंटीग्रेड में पूछा जाएगा तो 37 डिग्री सेंटीग्रेड बताइएगा, ठीक। सबसे बड़ी ग्रंथि मानव की यकृत है, ठीक, लीवर। सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि अगर आपसे पूछा जाए, ध्यान दीजिएगा, दो तरीके के प्रश्न हो गए। सबसे बड़ी ग्लैंड यकृत है, जबकि सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि एंडोक्राइन ग्लैंड जो है वो थायराइड है। आरबीसी रेड ब्लड सेल्स की जो संख्या होती है पुरुषों में पाँच से लेकर पाँच दशमलव पाँच मिलियन पर एम एम क्यूब, ठीक है, मिलीमीटर क्यूब। तो मतलब कि पचास लाख, पाँच, पचास लाख से पचपन लाख के बीच में पुरुषों में होता है। महिलाओं में इसकी संख्या थोड़ी सी कम होती है। ये कितना होता है? 4.5 से 5 मिलियन पर एम एम क्यूब। ला, लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल 120 दिन होता है। श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल 2.5 दिन होता है। हीमोग्लोबिन का प्रतिशत अगर बात की जाए पुरुषों में 14 से लेकर 16 ग्राम पर 100 सीसी होता है। वहीं पे महिलाओं में थोड़ा सा कम होता है, 12 से लेकर 14 ग्राम पर 100 सीसी होता है। सबसे बड़ी पेशी ग्लूटियस मैक्सिमा, मैक्सिमस है। क्या है? ग्लूटियस मैक्सिमस। और सबसे छोटी पेशी है स्टेपेडियस। क्या? स्टेपेडियस। तो सबसे बड़ी पेशी ग्लूटियस मैक्सिमस और सबसे छोटी पेशी स्टेपेडियस।
कीटों द्वारा संचारित रोग, ठीक है, तो एक तरफ संचारित रोग हैं, दूसरी तरफ कीट हैं। तो स्लीपिंग सिकनेस, निद्रा रोग जो है ग्लासिना पाल्पेलिस के द्वारा होता है, हैजा घरेलू मक्खी के द्वारा, टाइफाइड पेडिकुलस के द्वारा, सुर्रा रोग टेबनस मक्खी के द्वारा, कालाजार बालू मक्खी के द्वारा, चगास डिजीज खटमल के द्वारा होता है। जंतु विज्ञान के शाखा और उनके जनक, यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अभी जैसे हमने ऊपर पढ़ा ब्लड ग्रुप, ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने, इनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है इसके लिए। जीवाणु विज्ञान के फादर जो हैं वो father of bacteriology Robert Koch, आनुवांशिकी genetics के जी जे मेंडल मतलब कि ग्रेगर जॉन मेंडल इसके फादर हैं। जंतु विज्ञान के फादर अरस्तु कहे जाते हैं, चिकित्सा शास्त्र के फादर हिपोक्रेटस कहे जाते हैं, सूक्ष्म जैविकी माइक्रोबायोलॉजी के फादर लुइस पास्चर कहलाते हैं, आधुनिक आनुवांशिकी ठीक modern genetics H J Muller को बोला जाता है। वर्ग की क्लासिफिकेशन की अगर बात करें कार्लस लीनियस, प्रतिरक्षा विज्ञान इम्यूनोलॉजी एडवर्ड जेनर, उत्परिवर्तनवाद मतलब कि म्यूटेशन थ्योरी किसके द्वारा दी गई थी? ह्यूगो डी ब्रिज के द्वारा दी गई थी। अब हम बात करेंगे कुछ अगले फैक्ट्स के बारे में, ठीक। कभी-कभी क्या होता है कि विज्ञान से संबंधित जो महत्वपूर्ण संस्थान हैं, ठीक, उनका भी एग्जाम में दखल होता है और यहाँ से भी प्रश्न जो है अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक। तो विभिन्न संस्थानों केंद्रों को जान लेते हैं। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग केंद्र ये है हैदराबाद में, तेलंगाना, ठीक है। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग केंद्र अगर आपसे पूछा जाए भारत में कहाँ है, तो हैदराबाद तेलंगाना में। राष्ट्रीय कोशिका विज्ञान केंद्र तो national cytology centre, national cytology centre जो है वो पुणे महाराष्ट्र में है। राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान ये कई बार पूछा गया है, नेशनल इम्यूनोलॉजी इंस्टीट्यूट जो है वो नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान तो नेशनल ब्रेन रिसर्च इंस्टीट्यूट है मानेसर गुरुग्राम हरियाणा में। जैव संसाधन और स्थायी विकास संस्थान इम्फाल मणिपुर में, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे कुछ विविध के बारे में। तो ईईजी इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफी, मस्तिष्क के अंदर से सिर की त्वचा में उत्पन्न वैद्युतीय गतिविधियों के अभिलेखन प्रक्रिया जो है वो ईईजी के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफी के द्वारा। ईसीजी की बात करें इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, तो हृदय के वैद्युत गतिविधियों के अभिलेखन की प्रक्रिया ईसीजी के द्वारा की जाती है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी के द्वारा, ठीक। ईएमजी क्या होता है, तो इलेक्ट्रोमायोग्राफी, इलेक्ट्रोमायोग्राफी, ठीक है। तो यहाँ पे मायो शब्द आ गया ना, तो ये मांसपेशी से ही संबंधित होगा। तो मांसपेशियों तथा मांसपेशियों का नियंत्रण करने वाली नसों की जांच इलेक्ट्रोमायोग्राफी के द्वारा किया जाता है। ईओजी इलेक्ट्रोऑक्यूलोग्राफी, फिर से सुनिए, इलेक्ट्रोऑक्यूलोग्राफी रेटिना की विश्राम क्षमता के मापन की तकनीक की ईओजी के द्वारा किया जाता है। ये अपने आप में यूनिक इंस्ट्रूमेंट है इलेक्ट्रोऑक्यूलोग्राफी।
कुछ और फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है कि कोल्ड ब्लड एनिमल कौन से होते हैं, ठीक है। तो कोल्ड ब्लड एनिमल वाले जंतुओं में सर्प, मगरमच्छ, मछली, कीट, गिरगिट, छिपकली ये आते हैं, ठीक है। तो कोल्ड ब्लडेड एनिमल वे होते हैं जो अपने शरीर का तापमान अपने वातावरण के अनुसार एडजस्ट कर लेते हैं। और वार्म ब्लडेड कौन कौन से होते हैं? गर्म ब्लड वाले, जो अपने शरीर का तापमान वातावरण के हिसाब से चेंज नहीं कर पाते हैं, मतलब कि उनका ब्लड का जो टेम्परेचर होता है वो फिक्स होता है, स्थिर होता है, वो वार्म ब्लडेड कहलाते हैं, जैसे ह्यूमन बींग्स, ठीक। हाइड्रा में श्वसन अंग तथा रक्त प्रणाली अनुपस्थित होती है और हाइड्रा में श्वसन विसरण के द्वारा होता है। तो हाइड्रा में जो रेस्पिरेशन होता है वो डिफ्यूजन के द्वारा होता है, विसरण के माध्यम से। सांड के वीर्य को कृत्रिम गर्भाधान है तो माइनस वन डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर तरल नाइट्रोजन में संग्रहित करते हैं। तो माइनस वन डिग्री सेंटीग्रेड तापमान, ठीक, किसमें? लिक्विड नाइट्रोजन में इनको संचित या संग्रहित किया जाता है। और इस प्रक्रिया को बोलते हैं क्रायोप्रिजर्वेशन। क्या? क्रायो, क्रायोप्रिजर्वेशन, ठीक है। अब लैक्टोबैसिलस का उपयोग दही बनाने में, राइजोबियम नाइट्रोजन स्थिरीकरण में, ईस्ट एल्कोहल का, ईस्ट का उपयोग एल्कोहल मतलब शराब के उत्पादन में होता है और एस्परजिलस साइट्रिक अम्ल बनाने में किया जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ऊपर वैसे देख भी चुके हैं। तो लैक्टोबैसिलस दही को जमाने वाला बैक्टीरिया है। राइजोबियम नाइट्रोजन स्थिरीकरण, नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल बैक्टीरिया क्या है? राइजोबियम। और एल्कोहल उत्पादन में ईस्ट का प्रयोग होते हैं। सिट्रिक एसिड का निर्माण एस्परजिलस बैक्टीरिया के द्वारा होता है। साइट्रिक अम्ल खट्टे फलों में जैसे कि नींबू संतरा में पाया जाता है और ब्यूटेरिक अम्ल मक्खन में पाया जाता है। वृक्ष की आयु उसमें मौजूद वार्षिक वलयों को गिनकर की जाती है, ठीक है। तो वृक्ष की उम्र का अगर पता करना हो तो उसमें जो वार्षिक वलय होते हैं, ठीक इस तरीके से उनको आप गिनकर जो है आप पता कर सकते हैं। ऑडियोग्राम कान से संबंधित है और मेमोग्राम वक्ष से संबंधित है, ठीक है, सीने से छाती से, ठीक है। तो ऑडियोग्राम किससे संबंधित है? कान से, मैमोग्राम वक्ष से, ठीक है। इसकी स्टडी इससे की जाती है। कार्डियोग्राफ हृदय की गति को अभियंत्रित करने वाला उपकरण है। तो कार्डियोग्राफ क्या है? हृदय की गति को अभियंत्रित करने वाला, दर्शाने वाला जो उपकरण है वो कार्डियोग्राफ है। M R I magnetic resonance imaging, तो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग संपूर्ण शरीर या अंगों में असामान्यता या विकृति का पता लगाता है। क्या? एम आर आई। इसी वजह से लोग एम आर आई अपने शरीर का कराते हैं। मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, इसे पूरे शरीर या अंगों में असामान्यता या विकृति का पता लगाया जाता है।
तो ये सारे फैक्ट्स संबंधित थे जीव विज्ञान से। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। यह हमारा मेगा वीडियो की सीरीज़ में पांचवा वीडियो था। जैसा कि मैंने बताया कि इससे पहले Indian polity, Indian geography, world geography और पर्यावरण और पारिस्थितिकी से संबंधित वीडियो आ चुके हैं और इसमें आज हम लोगों ने डील किया इस वीडियो में जीव विज्ञान से संबंधित अति महत्वपूर्ण फैक्ट्स। तो आप जिस भी एग्ज़ाम को देने जा रहे हैं उस एग्ज़ाम में अगर जीएस से अगर प्रश्न पूछे जाते हैं तो इन वीडियोस को जरूर देखिए, आपके नंबर को बढ़ाने में ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। और ध्यान दीजिए, ये कोई समझाने वाला वीडियो नहीं था, ये फास्ट रिवीजन के लिए बनाया गया वीडियो है, जिससे कि सारे जो फैक्ट्स हैं उस सब्जेक्ट से संबंधित आपको एक घंटे या 45 मिनट में लगभग आप ये पूरा फैक्ट जो है आपके दिमाग में आ जाए। ठीक है, तो चलिए अगले लेक्चर में मिलेंगे हम लोग, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।